पौराणिक कथा के अनुसार जब सृष्टि में किसी भी जीव का जन्म नहीं हुआ था, तब उसे समय चारों तरफ अंधकार फैला हुआ था। तब उसे समय माँ जगदम्बा आदिशक्ति कुष्मांडा के रूप में सृष्टि की जरूरत की चीजों को लेकर विराजमान हुई। जब संसार की रचना का समय तब माँ ने ही शिव जी और ब्रह्मा जी की रचना की थी। उसके बाद संत, रज और तम तीनों गुना से परिपूर्ण तीन देवियों की रचना की थी, जो सरस्वती, लक्ष्मी और काली के रूप में पूजी जाती हैं। माँ आदिशक्ति की ही कृपा प्राप्त करके ब्रह्मा जी संसार के रचयिता बने और विष्णु पालनहार वहीं शिव संहारकर्ता बने। पुराणों की कथा के अनुसार एक बार जब तारकासुर नामक रक्षा का आतंक बढ़ गया, तब उसे समाप्त करने के लिए शिव जी के पुत्र की आवश्यकता पड़ी। इसके कारण शिव जी ने पार्वती जी से विवाह किया। शिव और पार्वती के विवाह के बाद सारे देवताओं ने माँ पार्वती से तारकासुर के आतंक को खत्म करने की प्रार्थना की। उसके बाद माँ पार्वती ने आदिशक्ति का रूप धारण कर सबसे कहा कि वह जल्द ही कार्तिकेय को जन्म देंगे, जो कि तारकासुर का वध करेगा। माँ का यह रूप देखकर देवताओं की सारी चिंता दूर हो गई। जय माता दी।
If you like the video,